दोस्तों, आदित्य बिरला मनी लिमिटेड जो आदित्य बिरला कैपिटल की सब्सिडरी कंपनी है, इसकी Q4 के रिजल्ट को पब्लिश कर दिया गया है। Aditya Birla Money Limited equity and derivatives broking services के साथ साथ पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज भी देती है। ये इस कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट है और यहाँ सारे फिगर लैक्स में बताए गए हैं। दोस्तों, इस इमेज की क्वालिटी बहुत ख़राब है, तो मेरे रिक्वेस्ट है कि आप हाईएस्ट रेजोल्यूशन पर इस वीडियो को देखें। Q4 में इस कंपनी का टोटल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन साठ करोड़ छत्तीस लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये साठ करोड़ छब्बीस लाख था और प्रीवियस ईयर की Q4 में ये उनचास करोड़ था। ईयर ऑन ईयर इसमें लगभग तेईस परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये zero point one six percent बढ़ा है। Q4 में इस कंपनी का टोटल इनकम इकसठ करोड़ सैंतीस लाख है, जो Q3 में ये साठ करोड़ पचहत्तर लाख था और प्रीवियस ईयर के Q4 में ये उनचास करोड़ सत्तासी लाख था। तो टोटल इनकम में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग तेईस परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग एक परसेंट बढ़ा है। Q4 में इस कंपनी का प्रॉफिट बिफोर टैक्स नौ करोड़ तिरपन लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये नौ करोड़ पंद्रह लाख था और प्रीवियस ईयर के Q4 में ये पाँच करोड़ छब्बीस लाख था। तो यहाँ ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इक्यासी परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये चार परसेंट बढ़ा है। Q4 में इस कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स या नेट प्रॉफिट सात करोड़ बासठ लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये छः करोड़ पैंतालीस लाख था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये तीन करोड़ अड़सठ लाख था। तो नेट प्रॉफिट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर एक सौ सात परसेंट का ग्रोथ है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग अट्ठारह परसेंट बढ़ा है। Q4 में इस कंपनी का अर्निंग पर शेयर एक रुपये पैंतीस पैसा है, जो प्रीवियस क्वार्टर में एक रुपये पंद्रह पैसा था और प्रीवियस ईयर के Q4 में ये पैंसठ पैसे था। EPS में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग एक सौ आठ परसेंट का ग्रोथ हुआ है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग अट्ठारह परसेंट बढ़ा है। तो दोस्तों, ये था इस कंपनी का रिजल्ट। आप भी कमेंट सेक्शन पर लिखें कि ये रिजल्ट आपको कैसा लगा। दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद।